Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे लुलिकोनाजोल मेडिसिन के बारे में। तो हम सीखेंगे ये मेडिसिन के बेसिक यूज़ के बारे में, साथ ही जानेंगे उसके डोज के बारे में, सीखेंगे उसके side effects, warning and contraindications को डिटेल में आज के लेक्चर के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। साथ ही हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करें जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन की, जहाँ पे आप अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को अच्छे से देख पाएंगे, वो भी काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ और वो भी हिंदी में अच्छे से एक्सप्लेन की हुई स्टोरी के साथ। तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा सेकंड चैनल, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझते हैं लुलिकोनाजोल मेडिसिन के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटी फंगल ड्रग कहते हैं और ये बहुत सारे अलग अलग फंगल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। और ये क्या करती है, जो फूग होती है उसकी जो ग्रोथ होती है उसको रिड्यूस कर देती है। मतलब कि जो फूग अपनी ग्रोथ करती है और वो ग्रोथ को कम करके ये हमारा मेडिकेशन जो है वो काम करता है। और स्पेशली ये क्रीम के तौर पे अवेलेबल होता है कि लिली, लुलिकोनाजोल के आप जितने भी अलग अलग डोजेस फॉर्म देखेंगे तो वो क्रीम के फॉर्म में ही आपको मिलेगी कि बहुत सारे अलग अलग फार्मा कंपनीज उसको जो अलग अलग ब्रांड नेम से जो है वो बेचती है। बट सभी के अंदर आप एक चीज़ नोटिस करोगे कि वो और स्पेशली वन परसेंट जो है वो वेट बाय वेट जो है वो क्रीम रहती है। तो ये एक इमिडाजोल क्लास का एंटी फंगल मेडिकेशन है और ये specially one percent topical cream, मतलब कि आप एक्सटर्नल प्रिपरेशंस के तौर पे उसको यूज़ करते हैं। शरीर के बाहरी हिस्सों पे जब कोई फंगल इन्फेक्शन होता है तो वहाँ पे ये क्रीम जो है वो लगाई जाती है और स्पेशली अलग अलग टाइप के फूग के कारण होने वाले फंगल इन्फेक्शन को ये ट्रीट करती है। जैसे कि यहाँ पे हम कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म देखते हैं कि उसके सामने लुलिकोनाजोल सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है। तो एक है ट्राइकोफाइटॉन रुब्रम करके जो स्पीसीज आती है फूग की, कि यहाँ पे जो हम डायग्राम में देख रहे हैं उसके सामने काफ़ी इफेक्टिव है। उसके अलावा जो माइक्रोस्पोरम जिसपेसम करके जो होता है उसके सामने भी काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है। और तीसरा हम देखें तो एपिडर्मोफाइटोन फ्लोकोसम के सामने भी ये लुलिकोनाजोल काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है। अब उसके लेबल की हम स्टडी करें तो स्पेशली 10 ग्राम की क्वांटिटी के अंदर ये क्रीम जो है वो अवेलेबल होती है। और यहाँ पे जो आप कंपनी का ब्रांड नेम देख सकते हैं, बट यूजुअली जो मेडिकेशन है वो है लुलिकोनाजोल की, जो उसका मेन सॉल्ट कंपोजिशन है। फिर डिटेल कंपोजिशन हम देखें तो सबसे पहले क्रीम के लिए जो है वो बेस बनाया जाता है और वो क्रीम बेस के अंदर मेडिकेशंस के अलावा जो दूसरे इंग्रेडिएंट्स ऐड है वो है प्रिजर्वेटिव्स। तो प्रिजर्वेटिव्स यहाँ पे है मिथाइल पैराबेन है एंड बेंजाइल अल्कोहल यहाँ पे ऐड किए हुए हैं। मिथाइल पैराबेन रहता है 0.14% जितना और बेंजाइल अल्कोहल रहेगा 1% और कंपोजिशन में ल्यूलिकोनाजोल जो है वो 1% वेट बाय वेट के तौर पे है। और यहाँ पे देखो खास लिखा है कि एक्सटर्नल यूज़ ओनली, मतलब कि शरीर के बाहरी हिस्सों पे ही आपको जो उसको लगानी है। और यहाँ पे मैन्युफैक्चर्स की आप यहाँ पे डिटेल देख सकते हैं कि मैन्युफैक्चर किसने किया है। फिर एक यहाँ पे प्रिकॉशंस या फिर वार्निंग लिखी है कि जब भी आप उसको रिटेल में बेचते हैं तो डर्मेटोलॉजिस्ट के प्रिस्क्रिप्शन के बिना उसको कभी भी ना बेचे। तो प्रॉपर एक प्रिस्क्रिप्शन लगता है जब जब भी आपको ये मेडिकेशन परचेस करनी है। तो लुलिकोनाजोल की अब हम मैकेनिज्म समझ लें कि किस तरह से ये मेडिकेशन काम करती है। तो ये एजोल एंटीफंगल हम कहेंगे कि जो फंगल का जो मेम्ब्रेन होता है उसको डेवलप नहीं होने देता, उसको इनहिबिट कर देता कि जिससे आगे जाके वो फंगल सेल जो है वो अपनी ग्रोथ नहीं कर पाता। कि यहाँ पे आप समझो कि फंगल सेल की जो मेम्ब्रेन होती है, कि यहाँ पे आप देखो कि ये पूरी आउटर लाइन जो मैं अभी ड्रॉ कर रहा हूँ वो है ये फंगल सेल की फंगल सेल मेम्ब्रेन। अब उसके डेवलपमेंट के लिए ज़रूरत पड़ती है अर्गोस्टेरोल की। अर्गोस्टेरोल आगे लेनोस्टेरोल में से बनता है और लिनोस्टेरोल में से अर्गोस्टेरोल बनने के लिए ये वाले एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है कि जिसको lanosterol fourteen alpha demethylase enzyme कहा जाता है। तो ये जो हमारे मेडिकेशन है लुलिकोनाजोल क्या करता है, ये लेनोस्टेरोल 14 अल्फा डीमिथाइलेज जो एंजाइम है उसकी एक्टिविटी को जो है वो कंप्लीटली इनहिबिट कर देगा। कि यहाँ पे समझो कि lanosterol 14 alpha demethylase available नहीं है तो लिनोस्टेरोल में से ये जो आगे अर्गोस्टेरोल बनता है वो नहीं बनेगा, और अर्गोस्टेरोल नहीं होगा तो फंगल सेल का मेम्ब्रेन है वो डेवलप नहीं होगा, और ये नहीं डेवलप होगा तो आगे जाके फंगल सेल जो है वो कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो इस तरह से लुलिकोनाजोल मेडिकेशन काम करती है। आगे उसके कुछ हम बेसिक यूज़ देखें तो स्पेशली ये जो रिंग वॉर्म्स होते हैं कि आप इस तरह से ड्रॉ करो तो उसके आसपास एक पूरी रिंग तैयार हो जाए, तो जो सर्कल्स टाइप के जो फंगल इन्फेक्शंस होते हैं कि यहाँ पे भी आप देखो ये और रिंग टाइप का पूरा स्ट्रक्चर बना हुआ है कि वहाँ पे अंदर की जो स्किन है वो इन्फेक्शन के कारण डैमेज हुई है, कि जिसको और टीनिया इन्फेक्शन भी खासकर कहा जाता है, टीनिया कॉर्पोरिस करके कहा जाता है। तो इसके इलाज में डायरेक्टली आप ये क्रीम जो है वो वहाँ पे लगा सकते हैं। फिर जो दो उंगलियों के बीच में, जो पैरों की जो दो उंगलियों के बीच में इस तरह से जो होता है फंगल इन्फेक्शन, कि जिसको एथलेट्स फीट भी कहा जाता है या फिर एथलेट्स फुट कहा जाता है, कि स्पेशली आपके जो पैर होते हैं वहाँ की जो फिंगर्स होती है वहाँ पे ये बीच में स्पेशली इन्फेक्शन होता है कि जिसको टीनिया पेडिस कहा जाता है। तो उसके इलाज में भी ये लुलिकोनाजोल डायरेक्टली आप वहाँ पे लगा सकते हैं। और तीसरा जो ग्रोइन का जो रीजन होता है बॉडी का, जिसको हम कहते हैं कि टीनिया क्रूरिस करके जो इन्फेक्शन है या फिर जॉक ईच कहा जाता है, तो वहाँ पे जब समझो कि आपको रिंग वॉर्म्स होता है स्पेशली, तो उसके इलाज में भी आप लुलिकोनाजोल की जो ये क्रीम है वो लगा सकते हैं। अब बात करते हैं उसके डोज की कि कितने डोज में आप उसको लगाए। तो सबसे पहले आप जो है वो दिन में दो या तीन बार जो है वो अफेक्टेड एरिया पे लगा सकते हैं कि यहाँ पे समझो कि ये इन्फेक्शन हुआ है, फंगल इन्फेक्शन, तो वहाँ पे आप दिन में दो से लेकर तीन बार लगा सकते हैं और अच्छे से आपके हैंड वॉश कर लीजिए और उसके बाद वहाँ पे आप ये क्रीम को अप्लाई करें। तो इसी तरह से यहाँ पे भी आप अच्छे से वो क्रीम को दिन में दो या तीन बार लगाएं। जितने भी अलग अलग जगह पे रिंग वॉर्म्स होते हैं बॉडी के अंदर, फंगल इन्फेक्शंस होते हैं, वहाँ पे ये क्रीम आप टॉपिकली लगा सकते हैं। अब बात करते हैं उसके कुछ वार्निंग्स की। तो वार्निंग और साइड इफ़ेक्ट्स उसकी ये रहेगी कि अगर किसी को एलर्जी हो जाती है ये क्रीम लगाने के बाद, कि जैसे और ज़्यादा रैशेस हो रहे हैं, जलन हो रही है, बर्निंग हो रही है, तो समझ लो कि आपको एलर्जी है लुनिकोनाजोल की, तो तुरंत उसको यूज़ करना जो है वो आप बंद कर दे। तो ये है उसकी एक वार्निंग। तीसरा दूसरा हम देखें तो ये जो क्रीम है, जो बच्चे होते हैं बिलो ट्वेल्व ईयर्स के, तो उनको कभी भी ये क्रीम यूज़ ना करके ये जो चाइल्ड एज के जो बच्चे होते हैं ट्वेल्व ईयर्स या उससे कम एज के जितने भी बच्चे हैं उनको ये क्रीम कभी भी आप ना लगाएं। तीसरा कंडीशन देखें तो ये क्रीम जब आप लगाते हैं तो ख़ास ध्यान ये रखें कि ना ही ये क्रीम आपके आइज़ के कांटेक्ट में आनी चाहिए, ना ही आपके नोज़ और ना ही आपके लिप्स या फिर माउथ। तो ये खास ध्यान रखें कि ये जब आप क्रीम लगाते हैं तो लगाने से पहले और लगाने के बाद अपने हाथ को अच्छे से जो है वो वॉश करें कि जिससे किसी भी टाइप का इरिटेशन ना हो, आपकी आइज़ में ना हो, आपके नोज़ में या फिर आपके माउथ में किसी भी तरह से इरिटेशन ना हो।
तो सब्सक्राइब करें हमारा सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन की, जहाँ पे आप अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को देख पाएंगे, वो भी अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब भी सब्सक्राइब करें हमारा सेकंड चैनल। सीखे मेडिसिन कोर्स के अंदर दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो डाउनलोड करिए आप PHARMAROCKS या फिर व्हाट्सअप करें 9016312020 पे। तो study material, test series and video lectures के लिए जरूर से डाउनलोड करें आप PHARMAROCKS। Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.